How to fix Facebook group not showing in search problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर जो है मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप, अ, Facebook के ग्रुप के इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे कर सकते हैं। ठीक है, यदि आपका जो ग्रुप है वो दोस्तों सर्च में नहीं आ रहा है या फिर आप सर्च करते हैं लेकिन आपका जो ग्रुप है वो नहीं मिल पाते, ठीक है, तो ऐसा क्यों हो रहा है और दोस्तों कैसे जो है इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं, आज की इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। मैं आपको इसका कुछ यहाँ पर सॉल्यूशन जो है वो शो करके बताने वाला हूँ। ठीक है, कि आपको यहाँ पर सॉल्यूशन करना है तो क्या करना है। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही साथ bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। और यदि आप जो है ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जाके लिंक चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम जो है वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको क्या करना होता है, आपको ग्रुप प्राइवेसी सेट करना होता है। ठीक है, आप जब भी यहाँ पर ग्रुप क्रिएट करते हैं तो उसका प्राइवेसी बिल्कुल सही आप यहाँ पर सेट कीजिए, तभी आपका जो ग्रुप है वो सर्च पे आएगा और वो आ, यहाँ पर दोस्तों सर्चएबल होगा। ठीक है, तो आपको अपना जो ग्रुप है उसको सर्चएबल बनाना होगा। तो उसके लिए कैसे करना है चलिए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो Facebook पर आ जाइए और उसके बाद अपना जो थ्री लाइन्स है उसमें क्लिक करके आपका जो ग्रुप है उसमें चले जाइए। ठीक है, ग्रुप में जाइए, उसके बाद आ, आप your group पर क्लिक करके आपका जो भी ग्रुप है यहाँ पर उसमें आप चले जाइए। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर क्या करना है, आपको सिंपली, आ, आपका जो ग्रुप का नेम है उसके ऊपर में आपको टैप कर देना है। यहाँ पर टैप करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं विजिबल का ऑप्शन। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको अपना जो ग्रुप है उसको विजिबल करना होगा या फिर सर्चेबल करना होगा। ठीक है, तो कैसे करना है, आपको यहाँ विजिबल के ऑप्शन पर सिंपली जाके जो है, आ, इसको सेटिंग कर देना है। ठीक है, और यार फिर दोस्तों आप जो है अपना ग्रुप का प्राइवेसी को यहाँ पर सेट कीजिए। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों, आ, ग्रुप का प्राइवेट, ठीक है, प्राइवेट ऑप्शन और या फिर विजिबल। तो इस, आ, इस तरह से जो है आपका ग्रुप का जो सेटिंग है वो सेट होना चाहिए। ठीक है, तो ग्रुप सेटिंग पर जाने के लिए आपको यहाँ ऊपर स्टार में क्लिक करना होगा या फिर शील्ड साइन में। उसके बाद ग्रुप सेटिंग को ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर जाके आप देख सकते हैं हाइड ग्रुप का ऑप्शन, तो उसमें आपको क्लिक करना है। और दोस्तों यदि आपका जो ग्रुप है बाय मिस्टेकनली भी हिडन पर सेट किया हुआ है उसको विजिबल करना होगा। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो विजिबल पर दोस्तों क्लिक करके आपको सिंपली यहाँ पर सेट कर देना है कुछ इस प्रकार से विजिबल। ठीक है, तो यहाँ पर अभी हिडन हो चुका है और इस तरह से यहाँ पर विजिबल करना है। ठीक है, तो विजिबल आप जब कर लोगे अपना ग्रुप को तो दोस्तों आपका जो ग्रुप है वो सर्चेबल होगा। और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइवेसी। ठीक है, सबसे पहले तो दोस्तों आप इस सेटिंग को कर लीजिए, उसके बाद प्राइवेसी यहाँ पर देख लीजिए। तो प्राइवेसी जो है दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं other option, private groups can't change to public.
तो अभी दोस्तों ये जो है इसको ऐसे ही आप रहने दीजिए, ठीक है। आपका जो ग्रुप है वो दोस्तों प्राइवेट में रहने दीजिए, क्योंकि दोस्तों वो आपका ही है, ठीक है। यदि आप ग्रुप को जो है प्राइवेटली यूज़ करते हैं तो आप सिंपली ग्रुप को जो है यहाँ पर प्राइवेटली यूज़ कीजिए। और लेकिन आपका जो ग्रुप है उसको सर्च में आने के लिए आपको ये जो ग्रुप का ऑप्शन है हाइड ग्रुप, ये ऑप्शन को आपको विजिबल करना होगा। और दोस्तों आपका जो भी सेटिंग्स वगैरह है वो आपको यहीं पर मिल जाएगा, ठीक है। कैसे कैसे आपको कंट्रोल वगैरह करना है वो यहाँ पर आप कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पर प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा और आपका जो ग्रुप है वो सर्च में आपको ज़रूर मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप सेटिंग को कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो पर बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.